आपको भी मेरे जैसे रेलवे स्टाइल क्रिस्पी कटलेट्स खाना पसंद है तो दो मिनट रुक जाओ और ऐसे बना लो, एकदम परफेक्ट बनेगा। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में cooking oil और जीरा ऐड करना है। साथ ही साथ इसमें जिंजर और green chillies को ऐड कर देना है। आप चाहो तो इसमें गार्लिक भी ऐड कर सकते हो, पर ऑथेंटिक वाले में ऐड नहीं होता है, इसीलिए मैंने ऐड नहीं किया है। साथ ही साथ इसमें हींग, गाजर, बीन्स और बीटरूट ऐड करना है। इसमें थोड़ा सा सॉल्ट और हल्दी को ऐड करके दो तीन मिनट हाई फ्लेम में कुक कर लेना है। फिर इसमें Red chilli pwd, dhaniya pwd ऐड करना है। मैंने दो चम्मच की करीबन की है। साथ ही साथ इसमें थोड़ी सी काली मिर्च और गरम मसाला डालना है। एक दो मिनट इसे कुक कर लेना है, देखो इस तरीके से, और एक परात में ट्रांसफ़र कर देना है। जैसे ही ठंडा हो जाए इसमें हरा धनिया और नमक ऐड करना है। साथ ही साथ इसमें खट्टेपन के लिए मैंने यहाँ पर ड्राई मैंगो पाउडर ऐड किया है। इसमें कॉर्नफ्लावर और ब्रेड क्रम्स ऐड कर देना है। मैंने नए वाले आलू इस्तेमाल किए रेसिपी को बनाने के लिए। छः से सात बॉयल मैश पटेटोज़ को ऐड करके अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। इसे इस तरीके से हमें कटलेट का शेप देना है। आप चाहो तो जो गोल वाला आकार होता है, राउंड शेप होता है, वो भी दे सकते हो, आपके ऊपर है। फिर एक बाउल लेना है, इसमें कॉर्नफ्लावर, मैदा, नमक और काली मिर्च डाल देना है। इसमें पानी डालकर इसका एक थिक सा बैटर बना लेना है। ज़्यादा थिक भी नहीं बनाना है, थोड़ा सा रनी बनाना है। देखो इस तरीके से कटलेट को ऐड करके अच्छे से इस तरीके से कोट करना है और फिर ब्रेड क्रम्ब से भी अच्छे से कोट कर लेना है। देखो इस तरीके से। अगर आपको एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाना हो तो आप इसकी डबल कोटिंग भी कर सकते हो। इसे लो टू मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करना है और हमारा टेस्टी रेलवे स्टाइल कटलेट बनके तैयार है, जिसे आप ब्रेड के साथ एंजॉय कर सकते हैं।